जय हिंद एवरीवन। जब हम मैथमेटिक्स के बड़े बड़े सवाल लगाते हैं तो कुछ ऐसे छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स होते हैं जो हम क्लास सिक्स सेवन एट में पढ़े रहते हैं, लेकिन हम उसको थोड़ा भूल जाते हैं। तो जब हम सवाल लगा रहे होते हैं तो हम उस चीज़ में फंस जाते हैं। तो उन्हीं छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स को अब मैं कंप्लीट करने की पूरी कोशिश कर रहा हूं, जिसमें आपको ये पहली वीडियो मिल रही होगी जहां पर हम बात कर रहे होंगे how to find square root of the decimal number by the division method. Division method से नॉर्मल नंबर का तो आप निकाल पाते हो Square root जहां पे आपको जरूरत पड़ती है, लेकिन Decimal नंबर जब आपके पास आ जाते हैं तो वहां पे Square root निकालने में बच्चों को दिक्कत आती है। तो आज हम इस वीडियो में वही चीज सीख रहे होंगे और आपके भी मन में अगर किसी भी सवाल को लेकर डाउट हो, जैसे कोई भी बड़ा सवाल लगा रहे हैं उसमें किसी भी चीज में आप फंस रहे हैं, तो उसको उसके बारे में मुझे कमेंट करके बताइएगा। मैं बहुत आसान भाषा में एकदम फ्रेंडली तरीके से आपको वो वो टॉपिक अच्छे से समझा दूंगा। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो अंत तक देखने के बाद अगर आपको पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करिएगा। होमवर्क में एक क्वेश्चन दूंगा, वो आंसर में मुझे बताइएगा कमेंट करके, और अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा for more competitive exams videos. ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो उससे पहले मैं आप सभी लोगों से कहूंगा कि अगर आप क्लास एट्थ नाइन्थ टेंथ में पढ़ रहे हैं तो आप हमारे एक Telegram चैनल है Rankers NTSE 2023, जहां पे हम फ्री कंटेंट, पीडीएफ, नोट सारी चीजें प्रोवाइड करते हैं। तो अगर आप हैं एट्थ नाइन्थ टेंथ में तो मेक श्योर कि आप इसको ज्वाइन कर लें, या फिर आप अपने जूनियर्स को रिकमेंड कर सकते हैं। तो आपके सामने ये दो नंबर दिख रहे होंगे, 7.29 और आपका 22.09। अगर मैं यही नंबर आपको वो देता कि भाई तेरे तुम्हारा तुमको मैं सात सौ उनतीस दे दे रहा हूं, तो तुम इसको बहुत आसानी से निकाल पा रहे होते कि इसका क्या होगा स्क्वायर। क्लियर है? तो कोई बच्चा कोई कमेंट करके मुझे बताएगा कि इसका स्क्वायर क्या होगा। कहोगे भैया तेईस होगा कि सत्ताईस होगा। अब ये डिपेंड करता है यार कि क्या होगा। अब ये कैसे इसको, इसका मेथड हमने बता रखा है कि भाई इसका ट्रिक ये होता है कि अगर ये अंत हो रहा है आपका नाइन से तो इसका क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पे तीन हो जाएगा तो ये सात से शुरू हो रहा है तो यहाँ पे दो दूना चार और तीन तरीके नौ, तो ये तीन के पास ज्यादा है तो इसका क्या हो जाएगा आंसर, ये हो जाएगा आपका तीन और सात होगा तो ये हो जाएगा आपका सत्ताईस। ठीक है, तो that is सत्ताईस का स्क्वायर। ये तो ये तो बेसिक बात है, हम इसके बारे में डिस्कस नहीं करने वाले, ये तो Square root फाइंड करने का एक ट्रिक है। लेकिन Decimal नंबर आएगा तो आपको Division कैसे करना है इस चीज को सीखना है। तो सबसे पहले मैं आपको ये चीज सिखाऊंगा कि Decimal वाले नंबर में आप पेयरिंग कैसे करते हैं। अब पेयरिंग करने के लिए मैं कोई एक बड़ा नंबर लेता हूं, जैसे मान लीजिए ये Decimal है, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, Decimal के पास जाएंगे, Decimal के राइट और Decimal के लेफ्ट में पेयरिंग करेंगे। पेयर का मतलब होता है जोड़ा, जैसे ए और बी एक साथ जोड़ा। क्लियर? तो यहाँ पे तीन और जीरो एक पेयर हो गया, फाइव और जीरो एक पेयर हो गया, सात अकेले तो सात को अकेले रख दीजिए। पॉइंट के लेफ्ट साइड जाएंगे, सेवन सिक्स का एक पेयर, वन एट का एक पेयर और नाइन का एक पेयर। जो भी छोटे छोटे बच्चे इस चीज को सीख रहे हैं बहुत ध्यान से सीखिएगा, मैं बेसिक से सिखा रहा हूं।
क्लियर? बस मैं ये दोनों एग्जांपल लिया हूं पेयरिंग सिखाने के लिए। सपोज करिए कि आपको जरूरत पड़ता है तो डेसिमल के बाद आप चाहे जितना जीरो लगा सकते हैं, तो यहाँ पे ये पेयर भी बन जाएगा। क्लियर? ये अकेले ही रहेगा, इसके आगे जीरो भी लगाएंगे उसका कोई मतलब नहीं करता है। आपकी इच्छा है आप यहाँ पे जीरो लगाकर इसको पेयर लिख सकते हैं। क्लियर? ये आपके ऊपर है। सपोज अब मुझे इसकी पेयरिंग करनी है तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पॉइंट्स के राइट, तो ये थ्री और एट एक पेयर, पॉइंट के राइट में ये यहाँ पे फाइव पेयर बन गया, या सिंगल भी छोड़ सकते हैं। सिक्स सेवन एक पेयर हो गया और ये एक वन पेयर हो गया। इतना मेथड समझ में आ गया होगा तो डेसिमल डेसिमल नंबर में सबसे पहले आपको यही सीखना है पेयरिंग आप कैसे करेंगे। क्लियर? चलिए अब मैं आपको सवाल करवाता हूं। पहला ये बेसिक सवाल करते हैं, जैसे डेसिमल है तो हमने क्या किया, यहाँ पे पेयर कर दिया, यहाँ पे पेयर कर दिया। अब आपको पता है कि पेयर कर दिया तो सबसे पहले आप सेवन को देखिए, सेवन यहाँ पे क्या करेंगे हम, दो दूना चार इसको लिखेंगे। आई होप आपको लॉन्ग डिवीजन मेथड आपको पता होगा Square root कैसे निकालते हैं। तो ये दो दूना चार, इन दोनों को क्या करते हैं, ऐड करते हैं, इसमें यहाँ पे प्लस करते हैं, यहाँ पे हमने लिखा दो दूना चार तो यहाँ चार लिखते हैं, यहाँ पे फिर सब्सट्रैक्ट करते हैं, यहाँ बचता है थ्री। अब जैसे ही डेसिमल आ जाए, जैसे ही डेसिमल आ जाए तो आप यहाँ क्या करिए, एक डेसिमल लगा लीजिए। क्लियर है इतनी बात? बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे आप क्या, अब साथ में दोनों आएंगे टू नाइन। अब यहाँ पे डेसिमल मत उतारिएगा, यहाँ पे बस टू नाइन को उतारिएगा। अब टू नाइन उतारिएगा, आप रफ वर्क करेंगे कैसे, चार अट्ठे बत्तीस होता है तो आप आठ करके ट्राई करेंगे तो आठ से ये आ जाएगा अट्ठे अट्ठे चौसठ, छः करिए आठ चौका बत्तीस, छः तीन सौ चौरासी, तो ये ज्यादा हो गया इससे, तो हम रफ वर्क पे फोर्टी सेवन एक बार ट्राई करेंगे, क्योंकि जो नंबर यहाँ लिखते हैं उसी नंबर से मल्टीप्लाई भी करते हैं बेटा। तो सात सत्ते उनचास, चार कैरी, सात चौका अट्ठाईस, चार बत्तीस, तो क्लियरली यहाँ पे समझ में आ गया फोर और सेवन, तो यहाँ सेवन लिखेंगे, इसको मल्टीप्लाई यहाँ पे प्लस करते हैं और यहाँ पे यहाँ पे लिख देते हैं सेवन और इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं सात सत्ते उनचास, सात चौका अट्ठाईस, चार बत्तीस, फिर माइनस करते हैं, ये खत्म हो गया, जीरो आ गया, ये सैंतालीस सात चौवन, हालांकि इसके बाद कोई नीड नहीं है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसका, इसका Square root हो जाएगा टू पॉइंट सेवन। क्लियर है? बिल्कुल सबको क्लियर है Division मेथड। चलिए अब इसी चीज को यहाँ अप्लाई करते हैं, फटाफट से अब करेंगे तेजी से। यहाँ पेयरिंग की, अब इसके बाद हमें पता चल गया चार चौका सोलह, पांच पच्चीस पच्चीस हो जाता है, तो चार चार आठ, सोलह छह बाईस, पॉइंट आ गया, पॉइंट लगा दो, जीरो नाइन आ गया, जीरो नाइन उतार दो। अब यहां से आपको सोचना है कि भाई क्या होगा। अब आपको पता है कि आठ छह अड़तालीस, आठ सते छप्पन, आठ सते छप्पन, अट्ठे अट्ठे चौसठ, तो सात ट्राई कर लेते हैं। एटी सेवन में सेवन का मल्टीप्लाई करते हैं, सात सते उनचास, चार कैरी, सात आठ छप्पन, चार साठ, छह सौ नौ, बहुत बढ़िया। तो ये सात हो जाएगा, यहाँ सात लिख देंगे, यहाँ सात लिख देंगे, इन दोनों को ऐड कर देंगे, यहाँ ऐड होता है सात सत्ते उनचास, सात आठ छप्पन, चार साठ, यहाँ पे ये कैंसिल हो गया। क्लियर है क्या बच्चों? यहां तक अगर जिस बच्चे को बात समझ में आई होगी, अब उसको दुनिया का कोई भी सवाल मिल रहा होगा within within fifteen to twenty second, thirty second, जितना भी लॉन्ग मेथड है, लॉन्ग मेथड से आप वो कर सकते हैं अगर आपको चीजें क्लियरली समझ में आई होंगी तो। ठीक है, चलिए अभी सवाल, ये बड़े सवाल है, इनको करने की कोई जरूरत नहीं है। ये एक दो सवाल और है, इसको हम लोग कर लेते हैं।
ये एक सवाल और ये एक सवाल आपका होमवर्क रहेगा। सपोज ये हमारा है, यहाँ पे हमने यह क्या पेयर बना दिया राइट साइड में पॉइंट के, और ये यहाँ सिंगल हो गया तो यहाँ एक है तो ये एक जाएगा, एक। अब एक यहाँ पे मैं कुछ डेसिमल और जीरो को लेकर जो धारणाएं हैं बच्चों के मन में, वो कंफ्यूजन को इस क्वेश्चन से दूर कर रहा हूँ। ठीक है, ये वन वन टू हो गया, यहाँ पे जीरो हो गया। अब पॉइंट आया है तो पॉइंट चला जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे बच्चे पता है कि पॉइंट के बाद ये एक दो एक दो यहाँ नीचे आएगा। अब यहाँ पे आपको एक चीज समझ में आ रही है कि भैया इक्कीस भी लिखेंगे तो इक्कीस एक कम इक्कीस करेंगे, काम नहीं हो पाएगा। फिर बच्चे सो, एकदम सोच में पड़ जाते हैं कि भैया यहाँ पे क्या करें। देखो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जीरो लिखना है। आप यहाँ भी जीरो लिखेंगे क्योंकि जो नंबर आप यहाँ लिखते हैं वही नंबर आप यहाँ लिखते हैं। अब इसको जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे, जैसे ही जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका जीरो आएगा, और ये बीस में जीरो ऐड करेंगे तो ये बीस आएगा। बच्चे गलती क्या करते हैं, यहाँ जीरो लिखते हैं या यहाँ जीरो लिखते हैं तो उन्हें लगता है कि अरे मैंने एक जीरो लिखा है तो यहाँ तुरंत डबल जीरो कर देते हैं। दैट इज रॉन्ग. क्लियर है? ये रॉन्ग है। यहाँ पे वो मेथड नहीं लगाएंगे जो Division में आप करते हैं कि चार से अगर आपका एक नहीं जा रहा है तो यहाँ पॉइंट लगाया, ये जीरो, मान लीजिए ये इकतालीस है तो फिर जीरो लगा दिया तो ये सौ हो गया। ये ये वाला मेथड यहाँ नहीं। क्लियर है? तो यहाँ समझ में आया सबको, हमने जीरो से मल्टीप्लाई किया, जीरो यहाँ लिखा, बीस जीरो बीस और में जीरो ऐड कर दिया, ये बीस आ गया, जीरो का जीरो से मल्टीप्लाई किया, जीरो आ गया। अब ये वन टू आ गया। अब मुझे पता है कि अब ऊपर वाला नंबर उतर के आएगा यहाँ बारह सौ पचास। अब तुम्हें समझ में आ गया होगा। क्लियर है? समझ में आया? बहुत बढ़िया। अब देखो, अब हम क्या कर सकते हैं, रफ वर्क, दो छक्का बारह, दो सौ छह, छह चार के छत्तीस और ये बारह, तो यहाँ पे छह लिख देंगे, छह, छह चार के छत्तीस और छह दूना बारह, माइनस कर देंगे, इसको प्लस कर देंगे, ये दो सौ छह, दो सौ बारह हो जाएगा और ये कितना आ जाएगा छत्तीस चार चालीस, और यहाँ से पांच में से तीन गया, कितना बचा आपका एक बचा चौदह। अब यहाँ पे हमने ये नहीं लिखा छह। अब यहाँ पे क्या कर सकते हैं, अब यहाँ पे भैया क्या कर सकते हैं, अब यहाँ पे हम ये कर सकते हैं कि यहाँ पे अगर हम जीरो से मल्टीप्लाई करते हैं इसको तो ये हो जाएगा कितना जीरो, या यहीं पे कंफ्यूजन आएगा कि भाई यहाँ पे हमारा डेसिमल उतरेगा या नहीं उतरेगा, या हम जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे या किस या चीज क्या चीज करेंगे। देखिए अब आपके पास कोई नंबर है नहीं, अगर आप उतारना भी चाहते तो आपको जीरो उतरता, क्लियर है। तो पहले आप जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे, ये क्या हो जाएगा आपका इक्कीस सौ बीस और ये हो जाएगा आपका जीरो जीरो, तो ये आ जाएगा चौदह, क्लियर है। तो यही चीज आपका आने लगेगा, क्लियर। चलिए बहुत बढ़िया। यहाँ पे एक छोटा सा कंफ्यूजन हो रहा होगा कि भैया ये यहाँ पे जीरो आएगा कि हम जीरो से जब यहाँ ये एक जीरो डबल जीरो उतरेगा, ये कंफ्यूजन होगा, बिल्कुल कंफ्यूजन होगा। यहाँ पे उसी चीज को क्लियर करने की कोशिश करते हैं। पॉइंट के बाद तो जीरो है, यहाँ पे थोड़ी सी मैंने गलती की है, एक सेकेंड मेरे को इस चीज को कवर करने दीजिए। थोड़ा सा कंफ्यूजन हुआ यहाँ पे क्योंकि डेसिमल चल रहा है तो एक जीरो तो आएगा ही।
देखिए मैं इस चीज़ को बताता हूँ आपको क्लियरली, ये डाउट हो सकता है, हल्का सा मुझे भी डाउट हुआ और उस चीज़ को हम लोग क्लियर कर लेते हैं, अदरवाइज बाद में हमें क्वेश्चंस में प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि ये वाला वो सवाल है जो आपको हर डाउट क्लियर कर रहा होगा। जैसे यहाँ पे चौदह है तो हमें पता है कि यार डेसिमल डेसिमल है तो यहाँ से डबल जीरो नीचे उतरेगा, हमें क्यों उतारने में क्या दिक्कत है, ये डबल जीरो उतरेगा, लेकिन ये 212 है और ये 1400 है। क्लियर? अगर हम यहाँ एक भी रखते हैं तो ये 2121 आएगा, सब्सट्रैक्ट तो होगा नहीं, तो हमें क्या रखना पड़ेगा, जीरो। कौन सी वाली कंडीशन आई, ये वाली। अब ये सवाल सही है, अब यहाँ पे जीरो हो जाएगा, अब ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, अब ये क्या हो जाएगा, 2120 हो जाएगा, अब ये 1400 होगा, अब यहाँ पर डबल जीरो फिर से आएगा। अब तुम्हें क्लियर हो गया होगा कि भैया पॉइंट है तो जीरो उतरेगा हर बार पे, क्योंकि इसके आगे भी तो डबल जीरो है, इसके आगे भी तो डबल जीरो है, इसके आगे तो डबल जीरो है, इसके आगे डबल जीरो। आप जितनी बार चाहें उतनी बार पेयर उतारते जाएंगे। क्लियर? थोड़ा सा कंफ्यूजन हुआ था, उसके लिए माफी मांगना चाहूंगा, मैं खुद थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था। बढ़िया बात है कि मैं कंफ्यूज हुआ तो आपके भी कंफ्यूजन को मैंने क्लियर कर दिया। अब ये सवाल है आपके सामने 56.767, आपको डेसिमल के बाद डेसिमल के बाद तीन नंबर तक आपको आंसर देना है। तो मैं देखता हूं सबसे पहले किस बच्चे का सही जवाब आता है, उस बच्चे का कमेंट पिन करूंगा। ठीक है, चलिए अब इसके अलावा जैसे मान लीजिए कोई नंबर आया 395, इसका हम ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, तो इसका अगर हम Square root निकालते हैं तो वो कैसे बनता है, इसको करने की कोशिश करते हैं। क्लियर? चलिए अब ये एक पेयर बनाया, ये यहां कर दिया, एक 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 दो, ये कितना बचा दो, 95 नीचे आएगा। अब सोचिए आराम आराम से अपने दिमाग से कि यहाँ क्या जाएगा, यहाँ क्या जाएगा भाई। एक बार दिमाग से सोचेंगे सारे के सारे बच्चे, आठ सोचेंगे तो आठ दूना सोलह, नौ से सोचेंगे नौ नौ इक्यासी, एट कैरी नौ दूना अठारह, अठारह आठ, आठ आठ छब्बीस, छब्बीस, पाँच में से एक गया चार और नौ में से छन गया तीन। आ, कुछ गलत कर दिया क्या हमने? नहीं, उनतीस नौ, अरे यार एक तो गड़बड़ हो गया, एक एक कम एक उनतीस, हम्म कुछ तो गड़बड़ हो गया फिर से। ये हमने किया तीन, यहाँ बचा दो, ये आपका दो दूना चार तो होगा नहीं, तो ये एक एक दो हो जाएगा। क्लियर? यहाँ नाइन्टी फाइव आएगा तो ये नौ पे ही जाएगा, इससे ज़्यादा तो जा नहीं पाएगा, तो ठीक है यहाँ हम नौ कर लेते हैं और नौ नौ इक्यासी, एट कैरी आया, नौ दूना अठारह, अठारह आठ छब्बीस, ये बचा आपका चौंतीस, और कोई ऑप्शन ही नहीं है, नौ नौ अठारह तीन सौ अड़तीस। ठीक है, अब हमारे पास कुछ नहीं है। अब यहाँ से हमें समझना है कि हम डेसिमल लगाएंगे तो हमारे पास क्या आएगा। जैसे ही आप अपने से यहाँ डेसिमल लगाते हैं, यहाँ आपके पास डबल जीरो आ जाएगा। अब यहाँ पे अगर आप डेसिमल लगाते हैं तो आपके पास डबल जीरो ऑटोमेटिक आता है। क्लियर है ये बात सबको? बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे आप रफ वर्क करेंगे तो आठ त्रिक चौबीस, सात त्रिक इक्कीस, आठ से करके देखिए, आठ अट्ठे चौंसठ, चार आया, सिक्स कैरी, अट्ठे अट्ठे चौंसठ, चौंसठ चार अड़सठ, सिक्स कैरी, आठ तीन चौबीस छः तीस। क्लियर। ये आठ आठ सोलह हो गया, आठ एक नौ हो गया, तीन सौ छियानवे। देखो एक डाउट ये आ सकता था कि भैया यहाँ पे उनतीस, इससे ज्यादा आप मल्टीप्लाई कर ही नहीं सकते थे, इसलिए हमें ये वाला डाउट आ रहा होगा, ठीक है। चलिए तो ये थ्री नाइन सिक्स आ गया, यहाँ सब्ट्रैक्ट करते हैं तो ये छः हो जाएगा, ये नौ में से आठ गया एक हो जाएगा, ये चार में से ये तीन हो जाएगा। क्लियर। अब यहाँ पे पॉइंट लगा ही हुआ है, ये एट लिख दो, यहाँ पे पॉइंट लगा ही है तो यहाँ पे डबल जीरो आ ही जाएगा। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, यहाँ मल्टीप्लाई करके देखेंगे, सात रखिए, सात रखिए, ये आ जाएगा आपका सात, सात सत्ते उनचास, नौ कैरी आया, सात छः बयालीस, बयालीस चार, नौ नहीं, सात सत्ते उनचास, चार कैरी आया, सात छः बयालीस, चार छियालीस, सिक्स फोर कैरी आया, सात नौ तिरसठ, तिरसठ चार, सड़सठ सात, छः कैरी आया, सात एक इक्कीस, इक्कीस छः सत्ताईस। क्लियर। इसको सब्सट्रैक्ट करिए, नौ एक दस और आठ करते तो हो जाता क्या, आठ नौ, आठ नौ बहत्तर, सात आठ एक चौबीस, चौबीस सात इकतीस, नहीं आई होप ज़्यादा हो जाता। द नौ में से छः गया तीन और सात, सात सात चौदह, सात आठ पंद्रह और यहाँ पे सत्ताईस तीन तीस, ठीक है, थ्री एट थ्री वन नहीं बचता, ठीक है। तो that is the final answer आपका नाइनटीन पॉइंट एट सेवन और ये हो जाएगा थ्री नाइन्टी फाइव का रूट, ठीक है, नाइनटीन पॉइंट एट सेवन। तो आपको एग्जाम में जैसे कि सवाल मिला रूट ओवर थ्री नाइन्टी फाइव और फाइनल आंसर आपको देना है, ऑप्शन चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो आप इस मेथड से भी निकाल कर Division मेथड से अपना आंसर निकाल सकते हैं। क्लियर। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये सारी चीज़ें पसंद आई होंगी, चीज़ें समझ में आई होंगी। जो भी आपके जहां जहां छोटे छोटे डाउट्स बनते हैं, जो एक, एक स्टूडेंट होने के कारण मेरे अंदर भी डाउट हो सकते हैं, तो जो डाउट मेरे यहाँ पर आए, जो गलतियां मैंने यहाँ पर की, वही गलतियां हर बच्चे से होती है, वही कंफ्यूजन हर बच्चे से होता है। तो आई होप आप इस चीज़ को रिमेंबर रखेंगे और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि यार वीडियो कैसा लगा, और आपको जहां भी जिस टॉपिक पे डाउट है उसको कमेंट करिए, मैं धीरे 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 आपको उस टॉपिक्स पर वीडियो देना शुरू कर रहा हूं, ठीक है। चलिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, अपना ख्याल रखिए, bye bye everyone, love you all and जय हिंद।